आपका स्वागत है आज हम बात करने जा रहे हैं जो हालिया वक्त में के के रूप में टीम को इस 2024 के सत्र का IPL विजेता बनाने के बाद गोतम गंबीर को हेड कोच बनाने का निर्णे लगभग पका है आए आज की इस खबर पर चर्चा करें हम इस पूरी रिपोर्ट को विस्तार से जानते हैं T20 विश्रकप 2024 के समाप्ति के बाद भारत को भी एक बड़े बदलाव से गुजरना होगा क्योंकि टीम के मुख्य कोच के रूप में राहूल द्रविड का 10 साल का कारेकाल समाप्त हो जाएगा टूर्नमेंट के अंत में BCCI के साथ एक नया मुख्य कोच नियुक्त किया जाएगा वे हैं कोलकाता के वर्तमान मेंटोर का नाइट राइडर्स गोतम गंभीर किर्कबच की एक रिपोर्ट के अनुसार BCCI के शिर्ष अधिकारियों से संपर्क करके पुस्ति की गई है कि भार्तिय मुख्य कोच के रूप में गोतम गंभीर की दियुक्ती अंतिम शिर्ष थेटर है जिसके साथ ही BCCI के सुत्रों ने प्रकाशन को बताया कि गोतम गंभीर को इस पद के लिए शामिल करने के प्रियास किये जा रहे है भूमिका रिपोर्ट्स में यह भी कहा गया है कि गोतम गंभीर ने उपचारिक रूप से इस भूमिका के लिए आवेदन किया है और अपने करीबी लोगों को यह भी बताया है कि वह रास्ट्री चीन के मुख्य कोच बनने के प्रस्ताव पर गंभीरता से वचार कर रहे है यहां तक कि कोलकाटा नाइट राइडर्स के CEO मालक शाहरूख खान की भी यह बात जानते है रिपोर्टों में यह भी कहा गया है कि गोतम गंभीर और BCCI सचिव जेस आर के बीच घूमिका को लेकर कई बार चर्चा हूए चर्चा के बीच मुख्य बस शब्द हैं देश के लिए करना है शाह और गंभीर दोनों ने जो बयान साजा किया है रहे भी गंभीर के स्टिल्व द्रस्टिकोन के अनुरूप है गंभीर को ट्रेडर्स की सफलता मिली है और 2022 और 2023 में IPL 2024 की नीलामी से पहले उन्हें नए KKR के रूप में नामिद किया गया था तो यह थी हमारी खेल जगह से जुड़ी हुई कुछ रोचक खबर ऐसे हम से जुड़े रहने के लिए और कुछ ऐसी भिन खेल से जुड़ी हुई खबरों के लिए एर नियूस को सब्सक्राइब करना ना भूले और नियमिद अपडेट्स के लिए किर्फिया शेयर करना और कोलो करना भी ना भूले